बल्देव सिंग टिलो ना नावल गुस्ताखी मौफ ता अठ्वांग कमों अपड़े बैड़ ते पई सिंग दी अंगलां बारे सोच दी है कि किमें उन्हें थोड़े जे शब्दा में ची एको युग पल्टाओ गाल से दखार देते सच मुची असी नकली जीवन जी रहे हैं जिसनों किसे दा निर्दारत कीता होया है कुदरती बिल्कुल ही नहीं इसे करके पैर पैर ते सानों मुश्कलां ते उल्जनादा सामना कर दे हुए दुखी होना पन दे सिंग साब दे कैन मुदाबक जे मैं आज तों हजारां साल पहला एक पूरन रूप्च आजाद वातावर्न चुणानों मिल दे तो मिलनी पलांके होजी हुन दे फिरो इसे विशेते सोचन लग दिये उदे दिमाग चाजतों हजारां साल पहलां दे जंगली दुनियां दा द्रेश उत्रन लग दे सिंग ते उदी पतनी जंगली लोकां दे पेस्ट एक दुझे दी बांच बांप आई जा रहे हैं रस्ते चुनानों कमों एक जंगली लड़की दे पेस्ट मिल दिये उदे सिंग दे सुंदर ते आ कर्शक स्रेर नू वेह के बहुत परबावत हो जान दिये ते सोच दिये कि किनना सुंदर ते प्रोसे यूग आदमी है क्योना इनू इस ओरत तो खोल या जाई से रादे नहीं देनल सेंग देतके मुस्करोंदी हुई उन्य दे सामनी आकी उन्य रस्ता रोक लें दिये सेंग दे उदी पत्नी मुस्करोंदी हुई एक दूसरे वाल वेह के रोक जान типа कम्मों ना दे आले द्वाले नच दी हुई गेड़े कड़न लाग जान दी है। इक चटके नल दोनानू अलग लग करदें दी है। फिरू पहलाँ वांगी एक दुझे दी बांच बांपाके चले जान दी है। चाड़ियां चुप चाप खड़ी शिर्मिंदा जी हुई कम्मों उनवल देख दी रहन दी है। अजे नीद नी पूरी हुई सिंग दी पतनी दरवाजी अग्गे आके कम्मों नूप उच दी है। कम्मों एक दम चौंक के उठ दी है ते उस वल शिर्मिंदा जी आख खानाल सैम के देख दी है। उदे चेरे उते पवित्तर मुस्कान ते सादगी वेक के उपणिया नजरां चुका लन दी है। उठो चल के खाना खालो सब लोग तेरी इंतजार कर रहे हैं। कम्मों उठके शर्माई शर्माई जी उदे पिछे पिछे चल पेंदी है। उन्हा दे विच जाके उएक कुर्सी ते बैठ चन दी है। उन्हों एउन लग दाए कि हीरें दी परी इस प्लेट विच वो एक नकली हीर है। इस करके उस एम्मी जी बैठी सी। सिंग कुछ चेर उस वल देखता रहन दाए। फिर डांट भी आवास्ट केंदा है कमों। कमों चौंक के सिंग वल देख दी है। फिर हॉली हॉली हुदा चेरा बच्चियां वांगी पोड़ा पड़ा हो जन दाए। वो खेड खड़ा के हस दी हुई केंदी है। सौरी सौरी। खाना खान तो पिछों सेंग कमों नू अपने नाली अपने कमरे चिला जांदे। उस वल थोड़ा जया कोडिया खानल देख किया नू केंदै। तु अजे ताको उस पुराणी दुनियानू पुल्ली नी। आज तो पेछों उस दुनियानू सदाली पोल जा। उदा जरा जना पठ्छामां भी तेरे चेरे उत्तेर नहीं आणां चाईड़ा। जदा तु पूरी तरह उस पुराणी दुनियानू पुल्ल जाएंगी। उदा इस नमी दुनियाना रंग तेरे चड़ना शुरू होएगा। जे कोई अजे या डर तेरे अंदर है जो तैं हालां तक मैनू नहीं दस याता दस। मैं उदा कोई न कोई हाल करा। मैं तो किसे भी गालनू गुपत ना रखी। अजे या कोई मसला नहीं होंदा जो हाल ना हो सके। जे नियत नाल हाल करना हुए। पर अज तो पिछ्छों ओ बे सुआदियां गईयां गुजरियां जीयां गल्नां दे चलक। तेरे चेरे उत्ते दुबारा नहीं आने चाहिए। मैं तेरे नाल किसे भी किसम दी जोर जबरदस्ती नहीं होन दे आँगा। उन्हों ही होएगा जो तैन्नू मनजूर होएगा। इस करके तु बिलकुली बे फिकर ते बे खौफ हो जा। ठीक है सर। वैसे जई कोई भी गाल नहीं है जो मैं तोनू ना दसी होए। जान जिस्ता मेरे दिल उत्ते कोई डार चांबोज होए। मैं तोड़ी छतर छाया हिट बहुत ही खोशां। सर में तोनू दास नहीं सकदी कि मैंनू इस परवार चाकी किन्नी शांती मिली है। फेर वी इनना वड़ा परिवर्त नौनू कुछ जेरता लागी जाएगा। मैंनू पूरी आस हैं मैं बहुत ही छेती तोड़े अशीरवाद नालोस्ते सफल हो जावाई। देख कमो। मैं तेरी आत्मानू बलवान करन ले ते इंसानी जीवन बारे। तेरी सोच नू होर सपष्ट करन ले तैनू दसान। ये ता तू जान दी हैं के एक मर्द दी नजर चेस दुनिया अंदर सब तो दुरलब ते कीनती शें एक औरत ही हुन दी है। पर उना दे बच्चे भी हुन दे हन। उसु हागणा भी को हुन दिया हन। पर मन कवारी हन दे हन। औरत दा सरीर नाई दुरलब हन दे नाई कीनती। ये ता सस्ता ही हन दे है। बजार भी चुई ते होर बहुत सारीय थामाती विक्द है। इनू जे दा जी चाही पैसे खर्च के खरीद सकता है। ये बहुत महिंगा भी नहीं हन दा। दिल नहीं जित लेंदा, उदा मन शांत नहीं हुंदा, उन्हों सद पटकना ही लगी रेंदिये। दिल नहीं है। उदा दिल जित के उन्हों शान्ती बक्ष देए। सिंग बोल दा रन दै पर कमो पहली यां गलां विची उल्ज के रह जन दिये। साफ रखने पैनगे। ये थे जराज नी भी गल्त सोच नहीं चलेगे। फिर उमानी मन प्रतिग्या कर दिये। कि अग्गों ले यजें यां बेल ओडियां गल्लां अपने दिमाग ज कदी नी आउन दाएगे। ते सदा ही अपने देलनू शीशे वांग साफ रखेगे। जी कहके बुलांदी सी। उनना ने भी इस रिष्टे नू नहीं सचे दिलों मानता देते। जिस कारके हुन कम्मों नू यां लगदा सी। कि एदी सकी पैन ते पाबी दी सकी नन्द। उधी पाबी ता पाबी शबद सुन के बहुती खोश हुन दे। वैसे वी नन्द पर जाईदा रिष्टा बहुती डुंगा ते स्वाधी जय हुन दे। नन्द दा प्रा उदा मर्द पती हुंदे, ते नन्द ओधी औरत पती हुंदे, कि क्योदा उस उपर जोर ते पराज नहीं हुंदे, ते ओवी अपने उपर ओधा दी कारों दे पराज नहीं मान दिये, इस तरह नून उवी संतोश मिल दे, कि मैं ओधी पत्निया, एक मेरे वर गिया हो दी पैन, इस टाल पती दे मांच और दा सनमान करन दी पावना पैदा हुंदिये, ते पाबी दी सुरख्या चुवद्धा हुंदये, ते जिम्मेवारी कट दिये, पर साड़े देश दे कई जाहल लोग इस रिष्टे दा अनंद मानन दी था, इस कुड़तन पैदा कर लग दे हन, ते एक दुझे दे दुश्मन बाण जान दे हन, कमों जदो अपनी पाबी उत्ते प्यारा जया रोब दी खौंदी, तो उन्हों बुरा लगण दी था, सगों चंगा लग दा, एस रिष्टे दे पैदा होन ते छेती पिच्चों, वो दे कारवाड़ा भी कमों पराम मांगी कोड मिल गया, जिस्तरा हर ओरत नू किसे दूसरे मर्द दा हाथ लगण नाल, बिजली दे करंट वांग चट का लगदा है, उन्हों अपने पांच बदल चुक्या सी, उन निर्संकोच परादे गाल लाग जान दी, उधी छो नालों नू माम बाप दे प्यार बरगी शांती मिल दी, जिस्तरा माम बाप जा प्यान प्रादे गाल नाल लाग के चट के दी था, ठंडग पैजान दी है, इस सार यां क्रिया मां कमू अपने जीवन च पहली वार अन्बव कर रही सी, उन जो दो कमू किसे गाल उत्ते जिद कर दी, तो दा प्रादे पाभी सिंग साइब जा अपनी भी भी कोल शिकायत कर दे, जिस तरह हर परवार च पैण प्रामांदर हुन दे, कमो कई वार प्रार अल बजार गई ता, उनने अन्बव कीता के प्रादे बरबर जान दी पैण किनी शक्तिशाली हुन दी है, उदे मांच किना अतम विश्वास दे फ कमरे जाके किया, सर तुसी मैनू किसे काम मुत्ते ला दियो, मैं कार बेठी अक गई गया, सिंगो दे चेरे नू किन्ना ही चेर गौन अल वेखन पिछों बोलिया, जे तु सच मुची अक गई गया, तो बखरी गल है, खर्चे जा रोटी ली नौकरी नहीं करनी, सर पला तुसी ता सब जान दियो, खेर कोई गल नी, मैं सोच विचार के कोई कम लब लवांगा तेरे लिए, ओके सर, थैंक यू, कोई दिना पिछों सेंग ने कमोन अपने कमरे चु बलाके किया, मैं तेरे लिवास्ते एक नौकरी ना बंदोबस्त कर लिया, इक अखबार वाला मे ग्यानक स्वालां दे ज्वाब दिया करेंगे, इस नाल तेरे ग्यान चु भी बदा हुएगा, ते दिल भी लगया रहेगा, कमोने थोड़ा जै कबरा के किया, एक आम ता काफी मुश्कल है, जी मैं तो ना हुए, फिर मैं जान दा, कुछ दिन मैं तेरे मैं तेरे कुल ते मैं दास्तिया करांगे, ठीक है सर, मैं तेरे मैं तेरे मेरे सिर्थे तुसी हो तो मैंनो की फिकर है, इस तरह कुछ दिना पे च्छों यो कॉलम शुरू कर देता गया, ते कमो, सिंग दी साहता ना लोकां दे मनों वी ग्यानक स्वालां दे जवाब देन लग पे, स्कोल चिठिया ओन लग पे गया, कई लोक उनू मिलन वी ओन लगे, एक दिन जदो सिंग साहब शाम नू का रायता हो ना कमो नू अपने कमरेच बुला लेया, तो बड़े खुश नजर आ रहे साहन, कुछ चेरो कमो दे मू अलवे के मुस्कराओं दे रे, फिर उना बड़ मेरा एक दोस्त है, उदे या बजार्च कुछ दुकाना हैं, जो किराई उपर देतीया हुई हैं, उदा एक किराएदार नाल किराई दे मसले थी रोड़ा सी, वो मैंनों फैसला करन ली, अपने नाल ले गया, जो तो मैं उथे जाके देखिया है तो एक शराब पीन वड़ा हाथा सी, उस किराएदार नाल हिसाब किताब दा रोड़ा सी, वो ता छेती निप्ट गया, पर मैं उथे बैठे कुछ बंदिया दे ये गल्ला सुनान लग पया, उथे बैठे शराब पी रहे सन, पहला ता मैं उना वलकोई त्यान ना दिता, पर जदो उना तेरा नाल ले ता मैं चुकना होगे, उना दे ये गल्ला सुनान लग पया, उना चेक अदखड जे आदमी भी बैठा सी, जो गाल कार रहा सी, बाकी तिन जणे नौजवान सन, उना अदखड जे बंदे ने गाल चलाई, या राजकल अपने शेयर चेक विज्ञानक लड़की दी बड़ी चर्चा हो रही है, क्या नाम है उसका? हाँ, आया याद, कामी नहीं देवी, क्या रुमेंटिक नाम है? वो आखपार चे लोकां दे सुवालां दे जवाब दिन दिये, बड़ा ही निराला ती रुमेंटिक अंदाज है होदा, मैं काफी दिनां तो उदे सुवाल जवाब प पर देता है, कल वड़े जवाब चे किसी ने पुछे है सी, कि आदमी अपनी जवानी नो लम्मे समय तक किस तरह बचा के रख सक रहा है, उन्हें इस सुवाल चे बहुत ही मनन योग ते टुक्वियं गल्ना लिखिया है, जिना नो पड़के आदमी बहुत ही परबावत उदे कैन मताबक, आदमी असी साल तक बड़ी मौज नाल जवान ते हटा कटा रह सकता है, मेरी उमर ता हलां पंजास साल तो भी पूरा काटी है, एस साब नाल ता मैं अजे पच्ची-ती साल तक और जवान रह सकता, वा, आहा, आज ता मैं रजगे पियूंगा, कल तो मैं उस्ते या सूलां ते चलूंगा, वो अपने दोनों हादों पर चुक के बड़े शायराना अंदास चिकेंदा है, वे सुन देओ, मैं फिर जवान हो जाऊंगा, ते उत्ते बैठे सारे उदी इस सदा ते हस देहां, यार जो तो मैं फिर जवान हो गया, तो अड़ी पर जाई, नाल तकाम नहीं चलेगा, आहा, मैं दूसरी शादी कराऊंगा, फिर सारे हस देहां, फिर उत्ते बैठे बंदियां वेच्चो एक बोलता है, अखवार ता पापी जी ने भी पढ़िया हो, जे तैथों हो देहां, सूलां उते ना चले आ गया ते पापी जी तेजी जी ना लमल करके, तैथों पहला मुड़जवान हो जान दिया ता फिर, जे उने होर विया कर लिया ता फिर सारे हस देहां, फिर इहास सा मजाक बंद हो गया, शराबी होन दे बावजूत तेरे उस लेक होते, उते गंबीर चर्चा होई, यह लगदा सी तेरा उन लेक अंदर तक हिल गए हन, ते उना उपर डूंगा असर होया, शाबाश, कमों लगदा है, कि जे तुँ एसे लगननाले से पासे जुटी रही, ता चेती बहुत मशूर हो जाएगी, मैं सारा कुछ देख सुन के इनना खुश होया, कि एक वार दिया डिटर कोल चला गया, उन्ह तेनु भी ये सारी गाल सुनावा, कमों मुस्क्राउंदी होई, सिंग साव दी गाल सुन दी रही, सिंग साव दी गाल खतम होन के चोने क्या, सरे इस साब कुछ तो अड़ी किरपा नाली संभव हो सक्या, मेरा ता होसला ही नी पहर रहा सी, बस तो अड़ी हला शेरी ते कमों दे दफ्तर दे अंदर बढ़ दें, खब्य पासे काउंटर ते एक राजकुमार नाम दा लड़का बैठा, ओस दफ्तर चे काउंटेंट है, काफी खुबसूरत नौजवान है, गोल मो टोल जिया चेरा ते गोल मो टोल जिया इसरीर, से रुप पर ब्यूटी पारलर च बनवाये हुए, चोटे-चोटे चल्लिया वाली वाल हान, उस्तो थोड़ी दूर कमों दी सीट सी, कमोंनू बहुत बुरा लगदा सी, क्योंकि जिस दिन्तो कमों इस दफ्तर चाही सी, उसे दिन्तो कमों उपर डोरे सुटरे आ सी, वान्नी बहानी कमों नाल गाल करंदी अपना गोड़ा टेड़ा करके कमों दी लात चुमारया, जदो कमोंने मुड़के देख्या तो एक रिजिस्टर उपर इस्तरा चुके आ सी, जिम्यों अपने काम चुरू जिया हुए, ते गोड़े वालो ता कोई त्यान ना हुए, ते सैथ सुभाई कमों दी लात विच ल मत कर सके, एवे छोटियां छोटियां गल्लान वो नजर अंदाज करी जा रही सी, जिस नल राज कुमार दा होसला वद आ गया थे नाली हरकतां विच विच विवद आ हुन दा गया, एक दिन लांच टाइम समें कमों दफ्तर विच विच वार निकली, उदे पिछे ओवी ब चदा सी, इस करके दूजा कोई बराबर ही दे फसके लंग सकदा सी, राज पिछा रुकन दी थां कमों दे बराबर दी फसके लंगन लगया, ते नाली उने कमों दे पट ते चुंडी वटी, कमों ने चाटू स्वल्मू करके उदा गल्मा फढ़ ले, उने राज दे मूते थपड मार ले हाथ थोड़ा ही चुके आ सी, क्यों हाथ जोड़के कैन लगा, माफ कर दे हो गल्ती होगी, मैंनू बार रुकना चाहिदा सी, पर जल्दी वे छोन कार के गल्ती कार बठा, एदी मैं माफी बंग दा, उने कमों दे प्यार फाड ले, मैं कई दिना तो तेरिया हरकतां वेख रहिया, तो की समय दे अपने आपने, पर कमों दा हाथ तो थे रुकिया रहा, एदरो दर फेर रहे, कई लोग तमाशा देखने ले कठे हो गए, कईया ने उना नू अखावी कड़ियां ते बुरा पला लावी किया, पर उने कमों दे प्यार ना चटे, इस तर कमों ने उदा गलमान छाड़ देता, ते उठ्या होया, हाथ हे ठां कर लेया, उन्हें इस सारा कुझे इन्नी मासूमियत ते ते तेजी नल किता, के चुंडी वाली गल नंगी करन दा कमों नू मौकाई न देता, ते फटा फटा अंदर लांके कुरसी उत्ते जा बैठा, उ तो थोड़ी दूर कमों भी बैठ गई, कमों अंदर यंदर दंद पी के रह गई, दोना ने चा पी के प्यालियां राख देती है, राज ने पहला उठके दोना दी चा दे पैसे दे देते, केंटीन दा मालक पैसे हाज फड़ी, कमों दा मूव एक खन लगा, जदो कमों नू बता लगया तो उने उठके राज नू फिर रखां कड़ियां, राज ने फिर हाथ जोड़के गया, मैं अपने गलती दी तीसरी वार माफी मंगदा, इक अपचा दे पैसे अपने आपनों जुर्माना करदा हाँ, केंटीन वड़ावी हस्पया दे कमों वी बार निकलके अपनी थांदे जा बैठी, देखन नू ता कुझ लिख रही सी, पर असल चो राज दियां, चुस्तियां तो परेशान सी, लिखन दा ता नाटक कर रही सी, राज अपनी कुर्सी तो उठके कमों दे कोल जाके खड़ा हो गया, ति व्यांग नल किया, मैं तेरा कॉलम अखव अपनी जिन्दगी नू दिल चस्प बना के रखो, अपनी चो गिर्देच वदिया महाल बनाई रखो, पर तेरा खुद अपना वर्ताओ किना रुख है ते किना चिटचड़ा पाना है तेरे अंदर, कमों दी गाल सुनके उलजन च पहने, कुछ चिर्च सोचन पिछों समल क कोड मिल जाना जा दोस्ताना प्रबूर रखना होर गल है, किसे नू तमाशा बनाना होर गल है, मैं कई दिना तो तेरिया हरकता देख रही है, एक इसे सुल्जे होई दोस्त के समदे आदमी दिया हरकता नहीं, कटिया के समदिया है, जो जिन्दगी नू दिल चस्प नहीं म जाक बना दें दिया, तो गल्लां तो बहुत करता है, पर दस दें चूंडी के वड्डी से, राज ने हाथ जोड लए, कैन लगा, मैं इस गल्ती दी चोथी वार माफी मंगता, इस तो पिछो जाई गल्ती फेर कदी नी होईगी, ये मैं थो आमें चानक की बगार सोचे समझे ह होगे, उन तुसी मैंनों माफ कर देता ना, हाँ कर देता, जा राज अगे वास्ते जो गल्ल करनी है, मून अल बंदियां वां करे, चूंडी वड्ड़ना जा होर हर्कत करना, एक लाग तो गिरियां हुएं गल्ला, राज ने उदे गोड्यानों हाथ लाए ते कहा, मैं एक वारी फेर पन्जमी वार माफी मंग दा, अजही गल्ती फेर नहीं होईगे, कमो हास पही, उने क्या बहुत चलाक आदमी हैं तो, चंगा होन खेड़ा छड़, जाके ते अपना काम कर, राज अपनी कुर्सी होते जाके बैठ गया, कमो नुपा में राज दियां, सस्तियां यह गल्लां चंगियां नहीं लगियां, पर ओधा मूड जरूर ठीक हो गया, तो पहला वांग दिल चस्पी नाल अपना काम करन लगिया, इस तो पिछों होली होली हो एक दुझे दे नेड़े हो गय, वेले समय राज कमों दे लागे आके बैठ जान दा, ते गल्लां कर दा पामे कोई वी गल्ल कामदी नहीं हुंदी सी, फेर वी कमों बुरा नहीं मन्दी सी, उकई वर केंटी इंच वी खाप पीलन्दी, कदी कमों पैसे दिंदी, कदी राज, इस त्राउनों विच कार दोस्ती होली होली अग्गे वादरी सी, इक दिनी कौरत तो उधे कार उधे बहुत सारे फोन कमोंनु आये सी, पर आज जोने सिंग साफ दो आगया लेके उनुआ अपने कार भुलाया सी, क्योंकि कमोंनु दफ्तर तो बारे कांट जी कली मिलना चांदी सी, तां जो अपने गल अराम नल कमोंनु समझा सके, उस ओरत ने कमोंनु दस्या कि मेरे का सब कुझ है, किसे चीज दी कोई कमी नहीं, ना मैनू किसे किसम दी कोई चिंत है, मेरा स्रीर भी पूरी तरां तां द्रोस्ते जवान है, और अपनी अलत्ता बाहां ते पेट एक एक आंग सब कुझ नंगा करके कमोंनु दुखों दिये, जो बहुत ही सुन्दर जवान ते गुंदिया होया से, पर उन्हों शिकायत है कि उदा चेरा चुरुडिया नल पर गया है, जिस करके मैं अपनी असली उमर नलो बुड़ी लग दिया, मैं तेरी मशूरी सुनिया, इस करके तेरी को लाईया, मैं जिनने पैसे तूं कहीं खर्चन ली ते आ रहा, जहां जिस त हो खाद रहें गया, मैं फाइदा तक ही होना है, मेरी एकसे लिने तेरे बारे गसिया, इस करके मैं बड़ी आस लेके हैं है, ऑरत कमों दे सामने एक उते बैठी ऐस सब कुछ दास रही सी, ते कमोंदे सामने बैठी बड़े त्यानशनल, इस सब कुछ देख ते सुन रही सी उदी सारी गल्द सुनके कमों हसी ते फिर मुस्कुराँ दिया होया क्या इस कमली ना किसी दवाई दी लोड़ है ना इस उपर कोई पैसा खर्चना होईगा ते आज ता के दा जो इलाज किता है सब गल्द किता है इसे करके तेनो कोई फाइदा नहीं होया फाइदा उदो ही होंदा है जो तो मर्जनों समित के उदा इलाज किता जांदा है एच चुरणियां सिर्फ तेरी गल्द आदत करके पैया हन तेनों सिर्फ अपनी आदत बदलनी पैएगी यह जया कर नाली तो ठीक हो जाएगी दुआईदी कोई लोड नहीं है देख मेरी गल्द नू त्यान नल सोन हुन तु मेरी गल्द सोन रही है तेरा सारा स्रीर ते चेरा तणियां होया है नाक ते उपर वल वाड़ा बुल कस के उपर वल्द नू खिचे होए है जिस नाल तेरे उपर वाड़े दांद नंगे हो गए है मत्य उत्य किन्नी वाड़ पाई हुई हाँ अखां स्कोडियां हुई हाँ सारा स्रीर अकड़ा के तु अग्ये वाल नू चुकी बैठी है जे हुण मैं तेरी अग्ये शीशा करके तैनू तेरी शकल दखावां ता तैनू पता लग जाएगा के तु अपने चेरे उते अचेत नाली के ने वाड़ पाई हुए हाँ एस तरह तु देंच जे हजारां वार नहीं सेंकडे वार जुरूर कर दी हुएगी बार बार जेया करनाल चेरे दियां बलां वाले थावां तो नसां कमजोर हो गई हाँ जे चमडी अंदर तास गई है बस तेरी आदा तेरे चेरे दी करूपता दा कारण बन गई है तु मेरी गाला राम नाल कुरसी दे पेचे टोला के चेरे नुटे लादे शांत राखके वी सोन साकर दिया मेरी गाल ता तु सिरफ कन्णा नाले सोन रही है पर तेरा सारा स्रीर तरनेया होया तेनू शायद पता ही हुएगा साड़े स्रीर नू साड़ा दिमाग भिजली दिया तारा रहीं कंट्रोल करता है चेरे तो बगार बाकी सारे स्रीर दियां किसे न किसे खास कम तक ही सीमत होंदे है इस करके उनाविच सीमत ही तारा हूंदे हैं पर साड़े चेरे दा रोम रोम अलग लग कंट्रोल हूंदे साड़े चेरे दी अंदर ले पासियों अरबां दी गंटीच तारान दे माग नल जूडीयां हूई यहां इसे करके एदा रोम रोम अलग रंग दिखाऊंगा है जो में खुशी दे मौके चेरे तो खुशी दे चल के पैंदी है ते नजर आओं दिया हैं लत्तां ते बाहां ते नहीं इस करके तुँ अपने चेरे नू बे लोडाई तनाओ चो रखे चो रिणियां पाले या है आज तो पिच्छों जे हत्था नल काम करना है ता सिर्फ हत्था नूई हलाओ सुनना है ता सिर्फ कन्ना नल सुनो बाकी सारे आंग शांत ते टिले रखो जे देखना है ता सिर्फ अखानाल देखो जे सांग दी लोड है सिर्फ होसे नू हर कच लियाओ हर हालच चेरे नू टिला ते शांत रखो कुछ दिन जे आ करन लई साबधानी वर्तनी पैएगी फिर ना सारे आंदे कुनेक्शना लग लग हो जानगे ते इक दूसरे दिनाल हिलना बंद कार देंगे फिर इक दे काम करन समय दूसरा अंग शांत रहेगा ओधोई हिल लेगा जोदों तुसी हिलन दा हुकम देऊगे इस तरह होली होली तेरे चेरे दियाँ चुरडियां मिटनियां शुरू हो जानेगे ते आखर मिट जानने फिर तू जिनना चेर अपने अंगाउं उपर कंट्रोल राके इना नेमां दा पालन कर दी रहेगी तेरा चेरा बच्चियां वांग शान ते पोड़ा फाड़ा बणियां रहेगा यह उन तेरे अपने वास है जिननी सकती नाल तू इना असू लंदा पालन करेंगी उनी छेती तेरा चेरा ठीक हो जाएगा पंजास सता दिना पिछो मेरे कोल भी केड़ा मार दी रहें ता जो मैं तेरी जांच पर ताल कर दी रहाँ क्योंकि लंबे समय तो पाई हुई तेरी आदत चेती नहीं जान वाली पर जे तू सचे दिलों कोशिश करेंगी ता जरूर सफल हो जाएंगी वो औरत हैरान परिशान ते कुछ कुशर मिंदा जी कमों वाल देख दी रहन दी है फिर उचली जान दी है सारी गालों दी समझ चा जान दी है कमों ते राज हुन आपस्ट काफी कुड मिल गए वो आमी को मदेफिर दे कठे बैठे जा केंटेंच खांदे पेंदे विखे जान दे सी पामींगा लेनी नहीं सी फिर भी उस सारे दफतर चे चर्चित हो जुकी सी इस दफतर चोर भी लड़कियां काम कर दियां सी उना अपस्ट मीटिंग केती के कमों नू साफधान कर देता जाए कि राज चंगा लड़का नहीं है काफी सोच विचारतों पे चोना फैसला केता कि राज ने छेड चारता अपने नालवी केती सी पर अपना उदा कुछ नहीं वगार सकीयां कमों फोली पंडारी ते दिल दी साफ ज़रूर है वो अपने सारियां नालों स्रीरिक पकों ताकत वर है जदे उनू राज दी असलिय दा पता लगेगा उदी खड़केंती ज़रूर करेगी इस करके उस खड़ी दी उडीक चिच्चों पी रेगा एक तिन जदो केंटी इंच चा पी रहे इसी तर आज ने कमों नू किया अज मेरी पैन देकार पार्टी है तो उथे ज़रूर आई मेरी पैन नालवी जान पचान हो जाएगी मेरी पैन इस शेर चमनी हुई हसती है नले अपा नू गलाम बाता करंदा खुला डूला सामा मिल जाएगा मैं अपनी पैन नू तेरे बारे दस्या सी योवी केंदी सी उनू जरूर लेके आई कमो ने काफी ना नुकर केती पर उखेड़ी पैंगी आखर कमो ने क्या अच्छा मैं सिंग साब नू पुछांगी जे उना इजाज़त दे देती ता आ जाओंगी उस दिन शामनू कमो ने सिंग साब दे कमरे चे जांकी क्या कि सर एक राजकुमार नांदा लड़का दफ्तर चे काउंटेंट है मेरी उसनाल कुछ दोस्ती हो गई है अजो दी पैन देकार पार्टी है जे तुसी आग गया दियो तो मैं चली जाओं सिंग ने कमो वल कोजी नजरा नाल वेखते हो पछय तो किछ दोस्ती हो यह जय काफी जयादा नहीं सर बस कुछ को दोस्ती यह जयादा कुछ नहीं देखो कमो तो पहलां भी कई वर तो खाखा चुकी है उन्तो पहल्लां भाली कमो भी नहीं जो किसे भी व्यक्तिनाल ठीक है जा पर पार्टी खतम हों दिया हैं सिद्धी का रहा हैं ओके सर थैंक यू सिंग तो इजाजत लेके कमो राज दे दस्से हुए पते दे पहुंच गई एक बहुत वड़ी को ठी सी जिदे गेट उते बहुत सरीयां कारां खडियां सन राज और वले महमाना दा स्वागत कर रहें सी कमो नू देखके बहुत खोश हो गया जिवें उन्हों ओदे आण दा प्रोसा ना होगे उसारेयां नू छट के पज के कमो दे अग्ये होके स्वागत करन लगा फिर इक वड़ी हाल चो नू ले गया जेते बहुत सारे लोग बैठे सन कुछ लोगे दरोदर भी फ पड़ा मार करी लिए फ्रोने थोड़ी जभाट थोड़ा ज़आ जजबाती हो के कमो ना लाक है क्या हूं और किना चेरे इंतजार कराएंगी मैं है कमो ने हव Dir कमो कि उस बहु हो पाइन पुछ ए किस चीज़ दा मॉर किस चीज़ दा शादी दा और किस चीज़ दा देखो कमो इननी नादान भी ना बढ़ो। उन्ता एक दिन, एक एक दिन मेरा साल दे बराबर लंगता है। जिद्दर देख़दा ता तू इं दिखाईदनी है। इनना कहके उन्हें आपना हाथ कमो दे पट टे राक देता। कम्मो ने अपने हाथ ना लोदा हाथ अपने पक तो चुके चटक देता फिर हाथ तो ते हाथ मार के जोर नल हसी देखिया इस डाइलग तो बहुत पूराने हो चुके हैं मैनू तेरी आई ना गल्ला चो पुथिया पांते जहालद दी भू आन दी या तेरिया जजबाती जी यां गला मैनू बुरियां लग दिया हन। हुन तक तू जो भी गलां केतीया हन। ओभी कोई करन वाली हन। फिर उदा मुँ चड़ा के बुली। मैं तेरे बगया जी नी सकूंगा। तू चंद नलो भी ज्यादा सोनी है। मैं तेरे नल जीवन पर दा साथ निबाण दा वादा करदा। ये चंद ते तारे साडेस वादे दे गवाहान। अपा प्यार दी दुनिया दा नाम नहीं बदनाम होन देना। आपा दोनों मिलके कठे जून मरंदियां कसमां काई। समझ नियां दी ये लोग की समझ देहन अपने आपनों। ए मिस्टर मैंनू फिल्मी डायलाग बोलन वळा कोई मजनू नहीं चाईदा। इना पुराणियां ते कटिया रवायतानू तोडन वळा। मेरी तकदीर बदल के सारे मजलूमां दे हक जवाज उठाण वळा एक बहादर नौजवान चाईदा। समझे। राजफिकी ते बेश शरम जी मुसकान नल कमों वल वेख दे। कमों उस वलों ते आनहटा के इकट वल वेख दिया। पर चानक हो दिया नजरां, एक नमें आया आदमी उपर टेक जान दिया। वह एक टक उस वल वेख दी रहन दिया। वह आदमी ते कमों एक दूसरे निया खाँ चखाँ पाई रख देया। तानवा अंग दस्वां वह आदमी जिस वल कमों देख रही सी बिहारी लाल सी। वह किननाई चेर कोड़ी आखा नल कमों वल वेख दा रहा। राज हैरानी नालोनानू वारी वारी देख रहा सी। इसे परेशानी उन्हें कमों तो पुछे कौन है। एक रिष्टेदार। कमों ने बगएर राजवाल वेखें किया। उन्हें निदर खोके बिहारी लाल दियां अखांच अपनी आखां पाई रखें। कुछ चेरों से तरह खड़ा रहन पे चोट टेलेफोन वल वादिया। फिर उदे कोल जाके नंबर डायल करन लाग पेया। कमों ये देखके कबरा आगी। उर राजवाल नू हुने आई किया। लमियां लमियां कदमा पर दी बिहारी लाल दे कोल चली गी। उन्हें जान्दियां टेलेफोन काट देता। ते अपनी उंगल बटन दे उपपरी रखे। उन्हें बिहारी लाल दे आखां चक्खां पाके उन्हों बार वुरांडे चे चलाड लेके। बिहारी लाल भी उदे पिछे पिछे आके उदे सामने खड़ा हो गया। कमों ने बिहारी लाल दे आखां चक्खां पाके रोप नाल पूचे। पुलिस नू वोन कार रहा से जब आप जब बिहारी लाल ने भी कमोवा लखा कड के रोप ना लेकिया तो मेरे करोंपजी हुई मेरी पतनी मैं होने पुलिस नू बला के तैनू ते तेरे साथी नू ग्रिफतार करा दियाँगा कमो ने उससे तरह निडरता नल देखते हुई किया फिर बिहारी लाल ने कमो दी निडरता नू देखे थोड़ा तिला पहके किया फिर तुसी दोनों हवालाच बंद हो जाओगे कमो ने पहला वांगी निडरता ते ला परवाई नल किया फिर बिहारी लाल ने कमो दी ने डरता ते तौर तरीका देखे बिल्कुली टिला हो के क्या फिर की फिर तो नो दोना नो सजा हो जाएगी ते तुसी जेल दी है बाखा हो के कमो ने व्यांग नाल फराटा जा मार के बड़ा चब के क्या शायद तू नहीं जानदा ओ जो दो ठेके तू मेरी वजा नाल हासल केते सी पिछले ठेके दी सारी कारवाई दी ते पिछों जो कुछ मेरे नाल होया ओ दी वीडियो फिलम बड़ाई होई है तेरे विरोधियां दे उत्थे पहल नहीं गुप्त कैमरे फिट किते हो एसी तेनू बड़े चलाक नू इनना भी ग्यान नहीं के जही काम ने सौके नहीं उन्दे जिने तू समझ रहा है तेरी सारी कारवाई दी ते मेरे नाल कीती कर्तूत दियो वीडियो फिलम जे मैं अदालत विच दखा देती ताम फेर बहारी लाल कमों दे मूँ ओए गाल सुनके सुनो गया वो बिटर-बिटर कमों दे मूँ अलवेखी जा रहा सी ओधी बोलती बंदो गयी कमों भी लगा तार उसते चेरे बल बेखरी सी तीर निशाने ते लगयावे कमों ने अगे गाल तोरी उन लोग ता मैंनू बहुत ही लालच दे चुके है पर मैं ही नहीं मनी मैं अनू तमकी दे रखी है कि जे ए फिल्म आउट कीती ता मैं तो अड़े उते लजाम लादांगी इनन ने सानू अगवा करके इस सब कुछ बंदू कदी नोकते करवाया ता जो इस ठेके नू रद कर सकना खैर जे मैं चौंदी ता तेरे दो नू ठेके रद करवा के तैनू जेल अंदर पेज सकती से होन दस पोलिस नू फोन करना है जे करना है तो जा मैंने रोकांगी बिहारी कमों दे सामने बुत बढ़ेया खड़ा सी बहुत ही कबरा आ गया फिर उन्हें थतली जी अवास चेक के समदा तरला कड के किया ने ने मैं तो अनू ड्रा रहा सी मैं ता पोलिस कोल रिपोर्ट भी दरज नहीं कराई पोलिस ता की मैं ता किसे कोल सावी नहीं कड दिया इस गल्दा मैतों बगेर हो और किसे नूँ पता नहीं पर तैं मेरी ते अपने माम बाप ती इज़त जरा भी ख्याल नहीं किता बिहारी लाल दे मूँ इज़त दी गल सुनके कमों ने उस वलग खाड के गुसे नल देखिया पर चाटी हो दा ख्याल अपने माम बाप वल चला गया तो सब कोज पोल बिहारी लाल नूँ पुछ दिया पिंडो कोई आया सी? हाँ एक वार तेरा बाप आया सी कमों अपना रुख एकदम बदल के बड़े तीरे जनल बिहारी लाल नूँ गया मैं भी तेनू सारी काल सच सच दास देनी है मेरा मन उस दिने इनना निराश दे दुखी होया कि मैं गड़ी हे ठाके खुद कुशी करन्दा फैसला कर लिया सी मैं रेल दी लाइन ते लम्मी पही सी रेल भी लागी आगई सी कि अचानक उथे सिंग जी आ गई उनने मैंनो लाइन तो खेच लेया थे फिर समझा आप जाके अपने कार ले गई उस दिन तो आज तक मैं उनना दे कारी रह रही है जिस तरह तू सोच रहा जेया कुछ नहीं होया नाई मैं पज़ी है मैं एक अख़बार दे दफ़तर चे नौकरी कर दी है मेरे नाल बैठा लड़का भी उसे दफ़तर चे काम कर दे एकको थाम काम कर दे होन करके जान पज़ाना है इस तो वद हूर कुछ नहीं ये दी पैन दा कार है इनने मैंनो पाटी चौन दा कार देता सी इस करके मैं थी आई है उन कोई हूर गल नहीं करनी जे कोई गल करनी है तो सिंग जी दे कर आजाना जान दा है न उनानो हाँ हाँ चंगी तरह उनानो कौन नहीं जान दा भी हरी लाल खोश होके कहन दा फिर कमू कहन दी है चंगा होना इस तरह कर जानता तो पाटी विच्चो चले आजा जा फिर मैं चली जाने हैं, इते दोनों नहीं रहा सकते हैं, बोल की ये रहत हैं, तो ही चली जा, इते कई लोग का जहीं भी आउन वाले हैं, जो तैनों जान दिया हैं, इस करके तेरा इते रहना ठीक नहीं, ठीक हैं, तो फिर मैं चली जाने हैं, कमों तेज तेज चल दी हैं अंदर आके राज नू केंदिये मैंनु जरूरी कम हो गये सकरके मैं कार्णू जा रहे हैं। राज नू रोकंदी कोशिश करद है पर कमो नू डांट दें दिये। अकर गिडगड़ा के कमो नू केंदा है। जी जाना ही ता कम सी का मेरी पैननू ता मिलला है। कमो नू गुसे नलकेंदिये नहीं नहीं मैं चेती जाना है। मेरे कोड इनना समा नहीं कि किते फेर सही। राज एक पास ऐशारा करके कैंदे लौ जी मेरी पैन आपी आ गई। कमो मुढ के उस्वल वेख दिये, देग दिया सारी कबर आके उस्वल पिठ कर लान दिये, फिर उछटी छटी तुर्दी बार सटकते चली जान दिये, राजवी होदी पिछए बार सटकते आ जान दे, पर कमो उस्वल कोई त्यारने जैं देदे टेक्सी फड़ के सिधिकार आ कमों दे अंदर मची होई तड़ थले नूँ शांत कर देंदे है। वो सोच दिये किनी परसानती शांत है न लोकां दी जिंदगी। एक किस तरह जीवन दे किक पालदा अनंद बान रही हैं। फिर उग्यवद के पुछ दिये सर में अंदर आ सक दिया। आओ आओ दर्वासा खुल लाई है। कमों अंदर चली जान दी है। सिंग गाना बंद कर दन दे। सिंग दी पतनिया जी सौन ले नहीं आई सी। कमों दे बिस्त्रे होते परस सुट के दुझे पासे बैठ जान दी है। सिंग उस वालगेरिया नजराना लवे के पुछ दे बड़ी छेती आगई पार्टी चो। हां सर। वो पार्टी बड़ी कटिया कि समदे लोकां दी पार्टी सी। वो जो मैं दो पार्टीयां दा जिकर कीता सी न तो अडिकुल। राज दी पैनोना पार्टीयां विच बैठ के शरापते सिगटां दे कुल्चरेव डॉन वड़ी ठेके दार दी पतने निकली। उस तो पहलां के मनू देख लन दे मैं उत्तो पाज जाई। सिंग अपना चेरा साफ करके पुचदा है। इसे करके इनना कब राई हुई है। नहीं सर। कुछ कटनामा होर भी हुई है। फोड़ा जे हसास के सर। उते ब्यारी लाल भी आया सी। सिंग चर्जता नाल उठके बैठ जान दा है। फिर पुचदा फेर की हुई है। फोड़ा जे हसास के सर। मैंनू पता सी कोई शेयर चर्ण देया। इस करके कदे भी मेरा सामना बहरी लाल नल हो सकर है। इस करके जाई हालात नल निप्टन ले मेरी पहला दीक कहानी खड़ी हुई सी। बस मैं वही कड़ी-कड़ाई कहानी सुना देती। वह डर गया। जे हुज आदमी आप हुन दा है। वही सोच हुन दी है। वह समझ रहा सी कि मैं राजनाल पाज गए गया। जदो मैं उन्हों सारी गल दसी तो खोश हो गया। पिर उन्हों भी मैंनों सब कोई दस दता। सर उन्हों उन्हों मेरे बारे ॽीरिष रिपोर्ट था खी करने सी,। किसे कोई गल भी नहीं के थी। जदो पैक रifiques हुई है। सब न्हों वह दसा कि एक गठे किमावर मेरे भाप कॉई बाप आया उसी। उन्हों भी उन्हे कुछ नी दसी है बस ये क्या के टाल देता कि वह रिष्टेदारीच गई होई है। सरो बहुत गल्लां करनी हैं चौन्दा सी पर मैं आउनू चाड़ देता के होनो और कोई गाल नीं करनी जे कोई गाल करनी है ते साधे कार आजाएं सरो तो आउनू चंगी तरा जान दे सेंग कमों दी गल सुनदे समय उदे चेरे नू चंगी तरा गार नल देख रहा सी उच्छूट तो फान ते चल कपड़ तो मीलां दूर बच्यां वां गल कर रही सी उदे चेरे तो किसी अलोकिक शक्ती वरगी चलक पह रही सी आखर्च जदों उसने बहुत ही पोले पन नल से सिंग देकार नो अपना कार के आता सिंग ने अपने चेरे ते बुलना होते गौरब पर ही मुस्कान लिया के क्या कमों उन्तु बहुत ही प्यारी ते चंगी लड़की बन गई है जिस उपर प्रोसावी ते फखर भी कीता जा सकता है तू जान दी हैं कि मेरे कोई लड़की इस करके मैंनू लगता है कि तू हुने इस कमी नो पूरा करन दे काबल हो गई है इस करके अज तो तू मैंनू डैड़ी कहके बुलाया करें कमों कुछ चर प्यार पर यहां खानाल सिंग वल वेख दी रही फिर उग गिवद कि ओ सर कहके सिंग दी गोच सिर राके रोन लगत सिंग प्यार नालो दे सिर नू पर चुक्के कहन दे अरे तू ता रोन लग भई तरनू ता खोश होना चाहिदा सिग कमों सिस्कियां वेची कहन दी है सरे ता खोशी दे हन जुहान तूसी मेरे जी पतेत लड़की नू बेटी बना रहे हो सिंग गुसे नालो दे मूते पोल मैंनू मान है सिंग उदे सिर उपर हद फेर दा है उदियां सिस्कियां बंद हो जान दिया हन कुछ चेर पिछों सिंग उनू जान ली कहन दा ते उठके चली जान दिया दूसरे दिन कमों हमेशा मांग दफ्तर च अपनी कुरसी ते बैठी है उदा अज काम चे देल नहीं ल बामा उदे आसे पासे करके बामा नाल अपने सिर नू केर लन दिया फिर उपने आपने पुछ दिया है कि कमों तू अजे छोटियां मोटियां दुनियावी कटना मांतो उपर नहीं उठ सकी फिर उप इक दूसरी कमों दे रूप वेच अपने खड़े की ते स्वाल दा अजया वर्दान कोई महान आत्मा ही दे सकती है ते किसे खुश निसीब नू ही मिल सकता है नहीं ए वी ठीक नहीं सिंग साब कोई पीर फकीर जा पेगंबर नहीं ता आम लोका वांग सदारन आदमी हल इस तरह दा कोई भी बढ़ सकता है काश सारी दुनिया दे मर्ग सिंग साब जय बांजान ते सारी और ता मेरे वांग बदल जान ता दुनिया एक दम स्वर्ग दन मुना बांजाए फिर तु रो क्यों रहीं तेरे सिंग साब दाए वर्दान हजम क्यों नहीं हो रहा है हाई ठीक है मैं हुन कदे नहीं रो वांगी वो कमो ता उस दिन गड़ी है टुकडे टुकडे हो गई है मैं ता सिंग साब दीती है आज तो एही मेरे ममी डैडी है मैं आज तो प्रतिग्या कर दी है कि जो विश्वास उन्हाने मेरे उपर कीता है मैं सारी दुनिया नाल टकरा सकती है मेरी गर्दन कटी जा सकती है पर कदी भी उन्हा दे विश्वास सोचके जदों अपनी गर्दन मेज तो चुक दिया है ते सामने राज खड़ा दिखाई दिलना है की गल तेरी तबियत ठीक ने कमो बेरुखे नल नहीं कमो थो उटके बहुत से कैबिंच जान दिया सर मेरी तबियत खराब हो गई है मैंनों कार जान दिया गया दे दियो कोई गल नहीं बेटा जिस ज़्यादा खराब है तो कर तक चड़ाओने है ने सर में चली जाओंगी थैंक यू वो बास दे कैबिंच निकल दिया है ते राज फेर सामने खड़ा है वो जान लग दिया है ते राज अगी होके उदर अस्तारों कलन दे ते उन्हों कैंटीन चे जाननू कैंदे कमों साफ इंकार करतें दिया पर राज बहुत ही निमरता नल कैंदे मैं तेरे नल एक बहुत जरूरी गल करने है बस दो मिंट प्लीज आखर कमों जकां तकां जियां कर दिया उदे नल कैंटीन अंदर चली जाने है अंदर जाके कुरसियां ते बैठ चान्दे है राज बैठ दिया इंकाल शुरूर कर दा कल लजय की काम हो गया कि तु एक दमी बदल गयी ते बड़ी तेजी नल करनू पझी मेरी प्यान नाल गल तक ने कीती की गल से तू चंगापला पड़या लिखे आदमी तेनु ए निवी एकल ने के किसे तो ओधा प्राइविट स्वाल नहीं पुछी दा जे दसनली गल हुंदी दा मैं कली दा संदी ओ ही ही करके हस पैंदे कमों दी इस गेरी चोट दा उस उपर कोई असर नी हिंदा कल तेंप पार्टी दा सारा मजाई किरकरा कर दे मेरा प्रोग्राम सी के पार्टी खतम है उन पिच्छों होटल चे चल के मौज मस्ती करांगे ये थे मेरी पैन दा एक होटल भी है आपकेडा कराया देना सी बाकी खान पीन दा ते तेरा खर्चा में कल दा जेब जपाई फिर दा उन्हें जेब चो एक नोट्टां दी गुट्टी कड के कमों नू दिखानेया पुछेया जे कहें ता आज चल देया करां फोन होटल वाडे दे कमों उठके खड़ी होगी उदा चेरा ते अखान जो पहलना ही लाल सन ओर लाल होगी है राजवी उठके खड़ा होगया वो कमों वल देखके डर गया कमों होडी होडी उस वलनू वद्धी है उसे तरह ही पिछे हड़दा जानदा है फिर कमों ने एक दा मग्ये वाद के उदी टाइप हड़ड़ी ते एक जोर दार मुकी उदे मूते मारी वो पिछले पासे डिगदा डिगदा बाच गया ते फिर तेजी नाल मुड़के बार वलनू पज़न लगा तक कमों ने उदी खोर ला तक पिछले पासे मारी वो बंदूक दी गोड़ी वांग कैंटीन तो बार गया ते फिर नहीं दिस या कमोने पिच्छों जोर नाल के जलील पैन दा जलील पाई फिरों कंटीन चो बार निकल के सिद्धी कर चली गई उसे तरह गुसे नाल फूं फूं कर दी उस सिंग दे कमरेज चली गई सिंग दे कमरेच पहुंच के उने अपना पर्स पठका के सिंग दे बिस्तर ते मारया ते आप एक कुर्सी दे बैठ गई सिंग ने गौर नलू स्वलवेक के पुछे लगदा आज फेर कोई गडबड़ो लिया हाँ सर उस राय दे बच्चे नाल अज कट हो गई मैंनू पहल नहीं पता सी क्यों सर तुसी जान दे सी औनू औनू ता मैंने जान दा सी पर तैनू ता जान दा तुहों जिस डिगरी दी मालक बन चुकी है अज ये डिगरी दा मालक लड़का आज दे जमाने च मिलना इनना सोखा नहीं है मैंनों पता सी के एक दिनों तैतों जरूर मार खाएगा, खाले के नहीं, खाले सेर खाले, पर ममूले जई नाले उदा सर गया, ज्यादा तकलिफ करन दी लोडनी पई, दोनों ताड़ी मार के हस पई अंग 11, एक दर्म्याने दर्जे दे मकान चिक लंमी, लंजी, पूरे वरगी, जवान ते खूब सूरत औरत शीशे अगे बैटी मेकप कर रही है, वो काफी चेर तो अपने सरीर देयां सारे अंगानों सजास वार रही है, वो दे बहुत ही पढ़की ले कपड़े पाई हुए ह उखोब सज समवार के एक कुर्सी होते बैठ जान दिये, थोड़े चेर पेच्छोई उनू बारों दर्वाजा खड़कौन दी अवाज सुनाई दें दिये, वो बहुत ही नजाकत न लुटती है, कूले मटकौन दी हुए जाके दर्वाजा खोल दें दिये, बारो दा कारव मेरा ता तेरे बगार दिली नहीं लगदा, कल तो मैंनू अपने नाली लाजाया कर, आदमी गुसे नालुस वालखा काड़के कैंदा, तू होश्चता है, शीलाज की हो गया तैनू, मैं के थे होश्चा प्यारे, मैं तो अधुन दी अपने होश्च गवाज चुकी हैं, अस्तेता तो अड़ा दिदार ही शराब है, शीला गिवाद के अपने या दोनो बवादे गल्च पादेंदी है, आदमी यो दियां बवादनो चटक के पिछे हड़ जन्दे, बहुत ही परेशान हो जन्दे, ते कबरा के अस्से पासे देख दे, उन्नो कुछ भी समझ नहीं आ रहे है सी कि की हो रहे है, आखर हो पिछा मुड़के करों पार निकल जान्दा है, ते अपने गवादनो बुला ले होने है, वो भी शीला नो एक हक्की बख्की रह जान्दी है, शीला गवादन दे सामने भी पहला वाँगी डायलाग बूली जा रही है, वो कुछ चेर ख ली गल की है, मैंनो ता इस को लो डर लग दे, एक गल लंक है कि गवादन चली जान्दी है, वो आदमी रोण हाका होके दोना हथा नल अपना सिर्फ फड़के बैठ जान्दे, शीला तोड़ी मार के उची उची हस दी है, फिर उस आदमी नो बाओं फड़के अंदर ले जा आज खल अपने शेयर ची को विज्ञानक लड़की दी बहुत चर्चा हो रही है, मैं कई दिना तो उन्हों मिलन ले समा मंग रही है, आखर आज समा मेली गया है, मैंनो मिलके आ रही है, कमों अपने कमरे ची कुर्सी उते बैठी है, उदे सामने सादे जे कपड़े पाई श चीलानों दस्तिया मेरी उमर ता हाला इननी बहुत ही नही है, पर मेरी वाल सुफैद होने शुरू हो गय है, कई टांग तरीके ते द्वाईयां वरतिया हैं, परे वद्धे जा रहे हैं, हैरानी दिगाले है कि मैं तो उमर चे काफी वड़ियां और ता दे वाला जे तक काल तो मेरी नलो जवान सुन्दर ते उमर चो छोटियां लग दियां, पर मैं उना नलो काट उमर होन दे बाव जूद उना नलो वद्ध उमर दी लग रहे हैं, मेरा स्रीर एक दम बदलना शुरू हो गय है, जानी बुड़ा पे वलनू जा रहे हैं, कम्मों उस वलतिया अनल व मेरे पती वड़े लड़के नल दूजी कम्रेच सौन्दे, कि तु मेक अप वगैरा भी कर दी हुन्या, नहीं जी मरं दी फूर्सत नहीं मिल दी, सारा दिन काम चे रुजी रहनी हैं, नाले हुन बच्चे वड़े हो गय है, उनमें हार्शिंगार कर दी पलाचंगी दफ्तरों आके प्राइवेट बिजनस कर दी है, उन्हा कोलता गल करन्दा भी समाने, कमो दी सारी गल सुनके व्यंग नल मुस्कुरां दी हुए समझां दी है, तो अड़ा सोचन ते रहन सेंदत सारा तरी काई गल देखो सारे दिमाग दी खूबी है, कि जिस तरह सी सोच द यसी उस कोड़ों मंग कर दिया, उखो जी हालात पैदा कर दिन दे, मैं तो एक मसाल देनी है, इस सारी थियोरी असानी नल तेरी समझ चा जाएगी, इता सारे नू पता है कि जदो उसी कैमरे नल फोटो किच दिया, तो कैमरे जी फोटो पुठी हुन दी है, जड़ा इस सेर पासे तो चंगी तरह बंद कर दे, तो गल साफ है, कि सानू एनक लगान नल पुठा दिखाई देगा, पर जैसी उसे हालत विच अखे सोखे तुर दे फिर दे रहांगे, क्योंकि दिजदा ता है, ता आठ दास दिना पिच्छो अचानक सानू एनका विच्चू दी ही, तो पिच्छ दुबारा फिर पहला हुआंगी दिखाई देन लगता है, मेरा इस सारी वारता सुनान दा मतलब ए है, कि जदो सानू उल्टा दिखाई देन दे है, ता काफी मुश्किल पेश होंदी है, दिमाग उपर इस गल दा बोज पेंदा है, इस करके आखर उसाड़ी म पूरी कर देन दे है, इस तरह साड़ा दिमाग उखोजियां प्रस्थितियां पैदा कर देन दे है, जिस दी यसी मंग कर दे है, जाज जिना गला दी दा दिमाग उपर बोज बेंदा है, उन तु जरह सोच, हार शिंगार कर दे होयां, उन तैनू शर्मान लगता है, इदा म पोच बुड़ी हो चुकी है, इस करके दिमाग ने होली होली तेरी मंग पूरी करनी शुरू कर देती है, अजय हालात नो, तु आप पैदा कर रही है, इलाज पुछ रही है मैंनो, अज तो पिछो हमेशा हलका फुलकाई सही, मेक अप ज़रूर करो, हो सके ता दो में टाइम क काम चो समा कड की स्वेर जा शामनों सेयर करन जुरूर जाओ, दोनों पती पतनीक कमरेची स्वायां करो, बच्चियानों दुजे कमरेची स्वाओ, जिय जिया संभव नहीं आत कटो कट एक जा दो कंटे पती कुल जुरूर रहो, गल्लां बातां करो, जा सोच विचार करो, जा हसो खेटो, पिछो जाके बच्चियान कोल सौंझो, अपने पती नालो हो जियाई विहार करो, जिय हो जिया तो उस समय करया कर दी सी, जदो तेरी नमी नमी शाद्धी होए सी, बच्चियान कोलो परदा जरूर रखो, परे दा असर दिल ते दिमाग तक नहीं जान देला खुब वन ठाण के रओ, हर समय खोश रहन दी कोशिश करो, जिन्दगी विच पूरी दिल चस्पी रखो, पकलीफ ते मुश्कलां दा हर किसे नूई याँ दिया, उना बारे वी सोचू, हल भी करो, परे न सारियां गलां दा असर तो और अंदर जान तो रोक के रखो, जिन बराबर बैठे पती नाल, वल्मू करके केंदी, ऐसे करके अज मैनू नाटक खेड़ना पया, उनता थोड़ी समझ चंगी तरह आ गया हुना है, कि अगूं किस तरह रहना है, उदा पती सारी गल्दी असलियत नू जान के खोश हो जान दा है, ते हस्दा होया केंदा, मैं त सब कुछ चंगी तरह समझ गया, पहला तो मैं डरी किया सी, कि एनू अज की हो गया, खेरे भी चंगाई होया, मैं डेरे वाले नच्छतर नू लेक के ना आया, नहीं तो उने भी सो दे सो चाड़ लेना सी, पैसे मैं कई वारे हो सोचदा हुन दा सी, कि तेरे अंदरों चु बलापन, तेरे अंगी लाजे सुबा कदी भी खतम होन वाला ने, दोनों खुश हो के, खुब जोरनल हथ उपर मार मार के हस दे हाँ